Second tallest statue 18 million dollars में बन गया और वर्ल्ड का टॉलेस्ट स्टैचू 180 मिलियन डॉलर्स में बन रहा है। 10 गुना का फर्क है यहां पर। सीबीआई वर्सेस सीबीआई, सीबीआई के डायरेक्टर आलोक वर्मा और सीबीआई के स्पेशल डायरेक्टर राकेश अस्थाना के बीच में क्या क्राइसिस चल रही है। कांग्रेस के टाइम पे कैसे होते थे न्यूज चैनल्स, आज के टाइम पे कैसे हैं, और बीजेपी की जो पिछली सरकार थी, वाजपेयी जी की जो सरकार थी, उस टाइम पे कैसे होता था न्यूज चैनल्स।
नमस्कार, मैं Ravish Kumar. पूरी दुनिया में झूठ एक नई चुनौती बनकर उभरा है। झूठ की दीवार हमारे आसपास रोज बड़ी होती जा रही है और चौड़ी भी। झूठ की इस दीवार को भेदना अब आसान नहीं। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के जरिए रोजाना कई प्रकार के झूठ आप तक पहुंच रहे हैं, आप उन्हें विश्वास भी कर रहे हैं उन पर। धर्म, देश, रंग, जाति, व्यक्ति, योजना से लेकर इतिहास तक पर झूठ की नई परतें जमाई जा रही हैं। अब तो आलम यह है कि कहीं दुनिया के किसी भी देश में चुनाव होता है तो इस झूठ को पकड़ने के लिए नागरिकों और पत्रकारों का समूह अलग अपने तरफ से सक्रिय हो जाता है। फिर भी राजनीतिक दलों ने झूठ को फैलाने का तंत्र अब इतना बड़ा कर लिया है कि यह तभी चेक होगा जब मुख्य धारा का मीडिया इसे एक्सपोज करेगा है। मगर मुख्य धारा का मीडिया खासकर भारत में देखिए तो ऐसा नहीं कर पाता है, बल्कि वह भी झूठ के इस तंत्र को बड़ा ही कर रहा है। बिना तथ्यों की जांच किए बयानों को छाप रहा है, सिर्फ बयान ही बयान छप रहे हैं, उन्हें मान्यता दिया जा रहा है। नोटबंदी पर ही देखिए कि हिंदी के कई बड़े अखबारों ने कैसे छापा है। एक तरफ वित्त मंत्री जेटली का बयान है, दूसरी तरफ राहुल गांधी के बयान को अगल बगल में छाप दिया गया और जनता पर छोड़ दिया गया है कि आप तय कर लें। जबकि मीडिया का एक तीसरा काम भी है कि वह खुद भी तथ्यों का पता लगाए और दोनों पक्षों के, खासकर सरकार के द्वारा किए जा रहे दावों पर सवाल खड़ा करे। झूठ के इस फैलते साम्राज्य ने पाठक होने और दर्शक होने की भूमिका बदल दी है। अब आप सिर्फ देखकर या पढ़कर ना तो दर्शक हो सकते हैं ना पाठक हो सकते हैं। दुनिया भर में कई नेता ऐसे उभर कर आए हैं जिनके आगे झूठ होता है, पीछे झूठ होता है, मगर ये इतने ताकतवर हैं कि इनके झूठ को पकड़ना खुद को दांव पर लगाने जैसा है। हमने शुरू में जिनका वीडियो दिखाया और फिर से दिखाएंगे कि आप में से कई लोग उन्हें जानते हैं। Dhruv Rathee इनका नाम है, नौजवान है। यूट्यूब पर Dhruv Rathee ने अपना एक चैनल बनाया है जिसे 9 लाख से ज़्यादा लोग फॉलो करते हैं। जिस तरह से अहमदाबाद में बैठकर प्रतीक सिन्हा और उनकी टीम ऑल्ट न्यूज़ के जरिए झूठ को एक्सपोज करते रहती है, वही काम Dhruv Rathee यूरोप के किसी मुल्क से, किसी जगह से यह काम कर रहे हैं। यह काम मुख्यधारा के मीडिया का है, मगर मीडिया ने, खासकर न्यूज़ चैनलों ने इसे आसानी से आउटसोर्स कर दिया है, यानी तुम करो हम ना करें, लोड ना आए हमारे ऊपर। जो काम चैनलों का था वो अब प्रतीक और ध्रुव कर रहे हैं। यानी अब झूठ को पकड़ना है तो निजी रूप से जोखिम उठाइए। वॉशिंगटन अमेरिका में वॉशिंगटन पोस्ट बाकायदा गिनती गिनता है कि राष्ट्रपति trump ने कितने दिनों में कितने झूठ बोले। 2 नवंबर को वॉशिंगटन पोस्ट ने खबर छापी थी कि राष्ट्रपति trump ने 649 दिनों में, 649 दिनों के अपने कार्यकाल में 6420 झूठ या भरमाने वाले बयान दिए हैं। इसका औसत यह निकाला गया है कि राष्ट्रपति trump प्रतिदिन 5 झूठ या भरमाने वाली बात करते हैं।
भारत में भी इसी तरह से झूठ की गिनती हो सकती थी, मगर जो गिनेगा उसी के दिन गिनती के रह जाएंगे। भारत में मुख्यधारा की मीडिया का बड़ा हिस्सा भले इस झूठ के साथ हो गया हो, मगर अब भी कुछ पत्रकार हैं, कुछ वेबसाइट हैं, एकाध सवा चैनल भी हैं जो झूठ को पकड़ रहे हैं। तो हम झूठ के खिलाफ अकेले खड़े Dhruv Rathee से बात करेंगे। Dhruv Rathee इन दिनों भारत में हैं, उनका स्वागत करते हैं, लेकिन पहले उनका एक छोटा सा आपको वीडियो दिखाते हैं।
दोस्तों, इंडिया की मोस्ट पॉपुलर टूरिस्ट अट्रैक्शन और मोस्ट विजिटेड मॉन्यूमेंट है यहाँ पर ताजमहल। ताजमहल में हर साल 8 मिलियन लोग दुनिया भर से इसे देखने आते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ 25 करोड़ रुपए ईयरली रेवेन्यू जनरेशन होता है इन सारे टूरिस्ट से यहाँ पर। अगर हम ब्रॉड सेंस में देखें, अगर स्टैचू ऑफ यूनिटी ताजमहल जितना भी पॉपुलर हो जाता है तो सिर्फ और सिर्फ 25 करोड़ रुपए पर ईयर कमा पाएगा, यानी कि 120 ईयर्स इसे लग जाएंगे 3000 करोड़ रुपए की कॉस्ट को ब्रेक इवन करने में। इंस्टीट्यूशन का इंडिपेंडेंस है, आज के दिन उसकी बहुत ही बुरी हालत है। मुझे याद है 2013 में हमारे सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सीबीआई हमारे देश का एक केज्ड पैरेट है। आज दोस्तों ये हालत आ गई है कि उस पैरेट के पैर भी बांध दिए गए हैं, उसकी जीभ भी काट दी गई है कि वो केज के अंदर रह कर भी कुछ बोल ना पाए। अगर चलिए मिलेंगे हम अगले वीडियो में दोस्तों, धन्यवाद।
ध्रुव, आपका स्वागत है। आपकी बात YouTube पे आपका अपना एक चैनल है, फिर भी मैं जानना चाहता हूं कि आप भारत से बाहर पढ़ने ही गए होंगे, नौकरी ही करने गए होंगे, किसी और मकसद से गए होंगे, लेकिन भारतीय मीडिया के स्पेस को लेकर किस तरह से, क्यों आप इतने इंटरेस्टेड हो गए?
आप कह सकते हो कि पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद इस शो पे लाने के लिए मुझे। जहाँ तक इसकी बात है कि क्यों शुरू किया मैंने ये करना, आप कह सकते हो इसका एक रीज़न था फ्रस्ट्रेशन, कि मैं तंग आ गया था देखकर कि ये क्या होने लग रहा है हमारे देश में। मैंने पहला वीडियो अपना 2016 में बनाया था शुरू शुरू में, और उस टाइम पर मतलब इतने झूठ बोले जा रहे थे, इतनी Fake News, फोटोशॉप्स और ये सब की जाती थी कि मुझे लगा कि मुझे ही आके बताना पड़ेगा। सोशल मीडिया काफ़ी पॉपुलर था, यूट्यूब पे मुझे वैसी वीडियो बनाना काफ़ी पसंद था काफ़ी टाइम से, तो मैंने यूट्यूब के माध्यम का इस्तेमाल किया और वीडियो बनाने शुरू कर दिए। और उसके बाद से मैं बनाते रहा, लोगों को पसंद आने लगे और वो
जब आप 2016 के साल में परेशान थे, हताश हो रहे थे, तो तथ्यों को ढूंढने के लिए आप भारतीय मीडिया के अखबारों, चैनलों का सहारा लेते होंगे।
बिल्कुल।
तो क्या आपको उस वक्त या इस वक्त भी तथ्य नहीं मिल रहे थे आपको?
नहीं, तथ्य तो थे, बस उनको हाईलाइट नहीं किया जाता था। असल में एक तरफ फैक्ट्स तो अभी भी मौजूद हैं, बस बात यह है कि जो टीवी मीडिया है वो किस तरह से उनको हाईलाइट करता है, किस चीज़ों पे डिस्कशन करता है। अब एक खबर यहाँ पे आती है कि फाइनेंस बिल ने करप्शन को लीगलाइज कर दिया है, और दूसरी तरफ कोई ऐसी फालतू की खबर आ जाती है कि राहुल गांधी ने ये बयान दिया, तो मेन स्ट्रीम मीडिया हमारा उस राहुल गांधी के बयान पे ज़्यादा टाइम लगाएगा और वो करप्शन को लीगलाइज करने वाली बात को इग्नोर कर देगा।
जिसमें चंदा देने वाले का नाम जाहिर नहीं किया जाएगा और फिर उसको बताया जाता है कि ये पारदर्शिता का उदाहरण है, नाम नहीं बताना भी पारदर्शिता है।
हाँ बिल्कुल, हाँ
पर ऐसे बाहर के देशों के भी आप चैनल को अलटते पलटते रहते होंगे, तो कुछ फ़र्क दिख रहा है या आपको लग रहा है कि जहां आप रहकर काम करते हैं वहां का भी मीडिया वैसा ही हो गया है और यहां का भी मीडिया वैसा हो गया है?
नहीं, बहुत फ़र्क है जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ के मीडिया में और यहाँ के मीडिया में। इंडिया की वर्ल्ड press freedom रैंक कितनी 138 पे है आउट ऑफ 180 कंट्रीज़। जो भी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं सब टॉप 20-30 में आने वाली। आप उनका मीडिया चैनल खोल के देख लीजिए, हमारा देख लीजिए, बहुत फ़र्क दिखता है। मैंने वहाँ पे रहने वाले कुछ लोगों को हमारे एक बड़े फेमस जर्नलिस्ट की कुछ वीडियोस दिखाए थे, वो हंस हंस के पागल हो गए थे देखकर कि ये क्या चल रहा है, मतलब कोई एंटरटेनमेंट शो चल रहा है कि कॉमेडी शो चल रहा है, ये जर्नलिस्ट का वो चल रहा है। तो बहुत फ़र्क है। आराम से बात करते हैं एक तो वहाँ पे लोग फैक्ट्स पे बात करते हैं और फालतू की डिबेट्स नहीं चलाते ज़्यादा, जिसमें झगड़े वगड़े होते हैं कि एक रिलीजन के बेसिस पे डिबेट कम ही चलती हैं, बस न्यूज़ को बताने का काम ज़्यादा करते हैं, फैक्ट चेकिंग का काम ज़्यादा करते हैं वहाँ पर, और ये फालतू की चीज़ें कम होती हैं।
ये काम करने से पहले और भारत से जाने से पहले आप यहाँ अखबार तो पलटते ही होंगे, चैनलों को देखते ही होंगे। बहुत ज़्यादा आपकी उम्र नहीं है, लेकिन फिर भी मैं जानना चाहता हूँ कि तब क्या आप भारत की मीडिया को बहुत श्रद्धा से देखते थे?
नहीं, पहले डेफिनेटली रिस्पेक्ट तो थी मीडिया के लिए, वो धीरे धीरे टाइम टू टाइम कम होती चली गई है। एक टाइम था जब एक्चुअली जब मैं 7th 8th class में होऊंगा 2007 6-7 के अराउंड, तब मीडिया की बहुत रिस्पेक्ट थी इंडिया में, मतलब ऊपर करके देखा जाता था, अच्छा टीवी में आ गए तो कोई बड़ी चीज़ हो गई है, टीवी में आ रहे हैं तो वहाँ पर। लेकिन धीरे धीरे ये चीज़ गिरती चली गई है और आज तो मुझे नहीं लगता कोई शान से बताने वाली बात है कि आप टीवी पे आ रहे हैं। लेकिन कुछ गिने चुने हैं जैसे आपकी तरह, अच्छा लगता है यहाँ पर आकर कि NDTV पे आने का मौका मिल रहा है, आपके साथ शो पर बैठने का मौका मिल रहा है। लेकिन यही चीज़ अगर और बाकी मेन स्ट्रीम मीडिया के साथ अगर होती तो मैं नहीं कह सकता कि ये लगेगा मुझे।
पर अगर आप इसका मतलब ये है कि आपने ठीक ठाक इन चैनलों को देख लिया होगा। अगर आप इसको श्रेणीबद्ध करें, कैटेगराइज करें हमारे दर्शकों की जागरूकता के लिए भी, जैसा कि मैंने कहा कि अब सिर्फ दर्शक होने से काम नहीं चलेगा कि रिमोट खरीद लिया और बदल दिया कोई भी चैनल।
हाँ,
जहाँ तक मैं देखता हूँ कि कोई भी चैनल आप बदलिए आपको कंटेंट वही दिखता है, तो अब रिमोट भी यूजलेस हो गया है, उसका कोई महत्व नहीं रह गया है। लेकिन फिर भी पाठक होना और दर्शक होना, अब ये दोनों की भूमिका, पुरानी भूमिका समाप्त होती है। हम लोगों की भी एक भूमिका बदल रही है कि बहुत सारे संदर्भों को लेकर बात करना पड़ता है, तब जाके एक तस्वीर सेकेंडरी और तीसरे प्रकार के सोर्सेज से। लेकिन फिर भी क्या ज़्यादा बुराइयां आपको भारत के टेलीविज़न में आपको नज़र आई कि ये नहीं होना चाहिए था?
एक आपने दर्शकों की बात करी कि एक चीज़ तो है कि अब वक्त बदल गया है। एक समय होता था कि आपको न्यूज़ देखनी होती थी, आप टीवी खोलकर चैनल ऑन करते थे, जो न्यूज़ दिखा रही है वो आप देख लेते थे। लेकिन अब ये टाइम नहीं रहा है, क्योंकि अब इतने तरह से एक न्यूज़ को दिखाया जाता है। एक हमारा राइट विंग पर्सपेक्टिव हो गया, एक लेफ्ट विंग पर्सपेक्टिव हो गया, तो अब दर्शकों को दोनों तरफ देखने ज़्यादा ज़रूरी हो गए हैं, दोनों पहलू एक खबर के वहाँ पर। तो ये दर्शक की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो खोल के दोनों साइड देखे कि इस तरफ से क्या बोला जा रहा है, उस तरफ से क्या बोला जा रहा है, इस तरफ के क्या फैक्ट्स प्रेजेंट किए जा रहे हैं, उस तरफ के क्या फैक्ट्स प्रेजेंट किए जा रहे हैं। ये पहले करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, तो डेफिनेटली अब ये करना चाहिए लोगों को।
जो रिलीजियस धार्मिक मुद्दों पर जो डिबेट होते हैं, वहाँ भी हमने पढ़ा है कि जैसे अमेरिका में देखिए तो एक तरह की एक वाइट सुप्रीमेसी की बात आ रही है, रंगभेद एक नए तरीके से उभर रहा है, और वो नफ़रत सिर्फ पहले ये लग रहा था कि अश्वेत के ख़िलाफ़ है नफ़रत, या इमिग्रेंट्स के ख़िलाफ़ है, या मुसलमान के ख़िलाफ़ है, लेकिन अभी एक सिनेगॉग में अमेरिका में यहूदी परिवारों को भी मार दिया गया। तो वो नफ़रत जो बनाई गई है वो किसी के भी ख़िलाफ़ है। पर मैं थोड़ा सा ये जानना चाहता हूँ कि भले वहाँ के टेलीविज़न में नहीं हो, पर वहाँ के पॉलिटिक्स में तो होगी ये बात, तभी जिस तरह से यहाँ के पॉलिटिक्स में है।
इस चीज़ को आप कह सकते हो एक बबल्स कह सकते हो, इन्हें कहा जाता है कि ये पूरी दुनिया भर में दिख रहा है कि ये फॉर्म होने लग गए हैं। आप अपने कुछ आर्ग्यूमेंट्स बोलते हो और क्योंकि सोशल मीडिया एक ऐसी चीज़ है जो आप देखना चाहते हो वही दिखाता है, तो अगर आप एक आर्ग्यूमेंट को मतलब फेवर में हो, उसी की चीज़ें लाइक करते हो, तो सोशल मीडिया वही चीज़ दोबारा दिखाता है। तो एक तरह से बबल फॉर्म हो जाता है, आप उन्हीं लोगों को देखते हो, फॉलो करते हो जो आपके ओपिनियन से पहले से ही एग्री करते हैं। ये पहले नहीं हुआ करता था। तो ये एक रीज़न है जिसकी वजह से पूरी दुनिया भर में आप देख सकते हो कि एक बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे बबल्स क्रिएट हो रहे हैं और लोग पोलराइज और हो रहे हैं। इंडिया में मीडिया उसको और ज़्यादा डिवाइड को फैला रहा है, लेकिन बाहर नॉर्मली ये सोशल मीडिया ये काम कर रहा है। ये फ़र्क है दोनों में यहाँ पर।
आपके ही काम के संदर्भ में और प्रतीक सिन्हा के काम के संदर्भ में पूछना चाहूँगा कि शुरू में ऑल्ट न्यूज़ को लेकर मीडिया के कुछ हिस्से में उत्साह था, अभी भी है, लेकिन फिर भी मैं जानना चाहता हूं कि आप जब मीडिया को आईना दिखाते हैं तो क्या फिर मीडिया की तरफ से आपकी बातों को सपोर्ट मिलता है?
<laughs> ये तो मतलब डिपेंड करता है ना, मीडिया के अगेंस्ट मैं बोलने लग गया तो क्यों सपोर्ट करेगी वो मीडिया। इनफैक्ट वो आवाज़ को दबाने की कोशिश करती हैं। अभी जैसे एक पीइंग ह्यूमन है, उसका चैनल है, वो बहुत ज़्यादा मीडिया की जो हिपोक्रेसी होती है उसको एक्सपोज करता है। वो उन्हीं की क्लिप्स लेकर दिखाता है कि ये देखो इस बंदे ने तब ये बोला था, अब ये बोल रहा है, अब इसका वो बदल गया है, ओपिनियन बदल गया है एकदम से।
उसके चैनल को उन्होंने कॉपीराइट स्ट्राइक किया, पूरा बंद करने की पूरी कोशिश करा रखी है उन्होंने। तो वो भी सेंसरशिप की कोशिश तो करी जाती है, मेरे साथ भी करी जाती है।
तो ये एक नई चीज़ हो रही है आपके साथ भी कि जो आप वीडियो इस्तेमाल करके लोगों को दिखाते हैं कि फलां एंकर ने ऐसे कहा, गलत कहा, या इस तरह से धार्मिक सांप्रदायिकता को भड़का रहा था, अब आप वो वीडियो इस्तेमाल कर पा रहे हैं या कॉपीराइट के बहाने उसको रोका जा रहा है?
हाँ, नहीं, अब मैंने पर्सनली अवॉइड कर दिया है कि मैं इन न्यूज़ चैनलों की क्लिप इस्तेमाल करूं, क्योंकि वो कॉपीराइट करके वीडियो हटा देंगे फिर, इसलिए मैं अब नहीं कर पाता है।
तो फिर अब दूसरा रास्ता क्या बनता है कि अगर मेन स्ट्रीम मीडिया के हजार मंच एक झूठ को फैलाने लगें, सांप्रदायिकता को फैलाने लगें, और कोई दूसरा जो आप जैसे नागरिक के सिटीजन के प्लेटफॉर्म से खड़ा होकर क्वेश्चन कर रहे हैं, आपको उन सब सामग्रियों का इस्तेमाल ना करने दिया जाए, तो फिर क्या ये अभियान समाप्त हो जाएगा?
नहीं, ये तो बिल्कुल नहीं होगा। ऑफिशियली अगर मैं पर्सनली कहूँ तो अपने चैनल पे नहीं डाल सकता, लेकिन लोगों तक बात पहुँचाने के और भी तरीके हैं। लोगों को मैं वीडियो दिखाऊंगा, लोगों को बोलूँगा तुम इस वीडियो को फैलाओ आगे, तो कितनों की आवाज़ दबाने की बंद करेंगे ऐसे, ये हो नहीं सकता।
तो आपके साथ जो लोग आते हैं, जो लोग जुड़ते हैं, वो लोग भी आप ही की तरह बनते चले जाते हैं कि वो ये समझ पाते हैं कि हाँ ये काम करना चाहिए।
ऐसे बहुत लोग हैं जो, हाँ, बहुत लोग हैं जिन्होंने इंस्पिरेशन ली है, जो मैं कर रहा हूँ वही चीज़ करने की कोशिश करी, और मैं उनकी मदद भी करने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि बहुत लोगों की ज़रूरत है हमें देश में ऐसे जो उठकर आवाज़ उठाएं और क्रिटिसाइज़ करें जो काम मीडिया नहीं कर पा रहा है उसको।
तो आप खुद को, अपने आप को कैसे देखते हैं? एक पत्रकार के रूप में देखते हैं, मीडिया संस्थान के रूप में देखते हैं?
मैं कहूँगा मैं खुद को एक Youtuber के फॉर्म में पहले देखता हूँ, क्योंकि एक आर्ट के फॉर्म में ज़्यादा देखता हूँ इसे।
हाँ,
एक आर्टिस्ट समझूंगा मैं अपने आप को कि मुझे वीडियोस बनाने पसंद है। वो अलग बात है कि ये वीडियोस मैं इस फील्ड में बनाता हूँ तो जर्नलिज्म से रिलेटेड हो गए, एक्टिविज्म से रिलेटेड हो गए, लेकिन इतना जर्नलिस्ट नहीं कह सकता मैं अपने आप को, कोई क्वालिफिकेशन नहीं है मेरी जर्नलिस्ट होने की।
नहीं, क्वालिफिकेशन क्या होती है? मतलब आप अगर तथ्यों के पीछे जितनी दूर तक चलते चले जाएं यही क्वालिफिकेशन है। पर एक मीडिया हाउस से जुड़े रहने की बात अलग होती है। जैसे आप अमेरिका में इस वक्त देख रहे हैं कि CNN के एकोस्टा ने राष्ट्रपति से सवाल किया तो दूसरे संस्थानों के पत्रकार भी उनका सपोर्ट करते हैं। हो सकता है कि इस तरह का आपको समर्थन ना मिलता हो मीडिया हाउस से, या जो जर्नलिस्टों के, पत्रकारों के संगठन है उनसे आपको उतना सपोर्ट ना मिलता हो।
सिर्फ मेरे को ही नहीं, आप ये देख लो कोबरा पोस्ट का इतना बड़ा एक्सपोजर था उनका, उनको कितने लोगों ने सपोर्ट किया यहाँ पर, कितने मीडिया हाउसेज उसके सपोर्ट में निकल के आए। वो भी एक मीडिया हाउस ही है वहाँ पर, तो कितने जर्नलिस्ट अपने दूसरे जर्नलिस्ट को सपोर्ट करते हैं अगर वो ऐसे कोई काम करता है तो।
ये भी नहीं देखने को मिलता।
क्योंकि हमारे सहयोगी उमा शंकर सिंह का ट्वीट में देख रहा था कि भारत में होता तो शायद बहुत कम लोग इस तरह से सपोर्ट कर पाते, लेकिन फिर भी आप अपने आप को लगता है कि ये काम कर पाएंगे। जैसे हम लोगों से ही कई दर्शक पूछते हैं कि आपको डर नहीं लगता है, मैं तो मैं क्यों डरूंगा किसी से। फिर उनके अंदर ये बात होती है कि यार बोलने में खतरा है, तो क्या आप उस खतरे को सेंस करते हैं?
नहीं, ये तो एक माहौल बनाया गया है। ये इनकी जो ट्रोल आर्मी है ये गालियाँ देती है, कमेंट्स में ये गालियाँ देगी, ये धमकी देगी वहाँ पर, लेकिन उनका तरीका है ये सेंसरशिप करने का। हालांकि कुछ हद तक ये सही भी बैठता है वो जो एक्चुअली में जब कुछ हो जाता है अनफॉर्चुनेट, लेकिन ज़्यादातर टाइम ये <laughs> क्या बोलूँ, सिर्फ बोलते ज़्यादा हैं, ये कुछ करते नहीं है।
तो आपने इस भूमिका में आने के लिए अपनी तैयारी भी की कि कैसे बोलना है, क्या करना, कितना घंटा लगाता है?
नहीं,
जैसे हम लोग तो पूरा दिन रात सुबह शाम निकल जाता है इसमें।
तैयारी तो मेरी एक्चुअली में कुछ नहीं हुई है। मैंने जब पहला वीडियो बनाया था, आप पहले वीडियो को देखेंगे और आज के वीडियो को देखेंगे तो उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मैं धीरे धीरे जैसे जैसे वीडियो बनाता गया, खुद ही सीखता गया कि नहीं ऐसे बोलना चाहिए मुझे, इसको ऐसे प्रेजेंट करना चाहिए। मेरे को बोलना भी ढंग से नहीं आता था, आप उस वीडियो में देखेंगे तो। खुद ही सीखा हूँ, जैसे जैसे काम करता गया सीखता गया और आज ये हो गया।
मैं ये सवाल आपसे इसलिए पूछा कि मैं चाहता हूं कि जो नौजवान हैं, जो पत्रकार हैं, जिनको नहीं मौका मिलता, वो भी अपने तरह से इस तरह से अपने आप को संवारें, तथ्यों को देखें। पर काफ़ी वक्त लगता होगा आपको किसी टॉपिक पर रिसर्च करने में, और फिर उसको वीडियो एडिटिंग खुद करते हैं या आपकी कोई टीम है?
नहीं, मेरी कोई टीम नहीं है, मैं सभी काम खुद करता हूँ, रिसर्च भी खुद करता हूँ, एडिटिंग भी करता हूँ। और करीब करीब आप कह सकते हो 22 से 24 घंटे लग जाते हैं एक वीडियो को रिसर्च, एडिटिंग और रिलीज़ करने में। तो 24 घंटे 3 दिन में बांट लो या 2 दिन में बांट लो, तो 2-3 दिन का समय लग जाता है आराम से।
तो बहुत लोग जानना चाहते हैं कि आप कहाँ रहते हैं, तो मैं कहीं पढ़ रहा था कि आप बताना नहीं चाहते हैं, तो क्या ये उसका हिस्सा है कि महफूज रखने का, प्रोटेक्शन का एक हिस्सा है?
बिल्कुल डेफिनेटली है, क्योंकि आप देख ही सकते हो आपके साथ किस तरह की धमकियाँ आती हैं आपको, अभिसार शर्मा को किस तरह की धमकियाँ आती हैं। जो भी सरकार के ऊपर सवाल उठाने की हिम्मत रखता है, ये अपनी आर्मी भेज देते हैं उनके पीछे। तो इसलिए मैं इस चीज़ को छुपा कर रखना चाहता हूँ, कह सकते हो।
एक धारा बनी थी कि सरकार की आलोचना नहीं करनी है, प्रधानमंत्री की आलोचना नहीं करनी है।
हाँ।
आप बाहर के मुल्कों में, हम तो यहाँ trump का देख रहे हैं उदाहरण, अगर उनका अगर समर्थक मीडिया है तो उतना ही सख्त और पावरफुल मीडिया भी है, लेकिन भारत में इतना बड़ा CNN जैसा या न्यूयॉर्क टाइम या वॉशिंगटन पोस्ट जैसा कोई इस तरह से क्वेश्चन करने वाला बड़ा संस्थान नहीं दिखता है, जबकि कभी कभी खबरें छप जाती हैं वहाँ भी।
लेकिन बाकी और देशों में अमेरिका के इतर मैं ये जानना चाहता हूँ कि ये जो झूठ का साम्राज्य फैल रहा है, सरकारें मीडिया पे ज़्यादा नियंत्रण कर रही हैं, मीडिया किस तरह से फाइट बैक कर रहा है?
मीडिया मुझे लगता है वहाँ पे बहुत चौकन्ना है और एक्चुअली में प्रॉपर मीडिया का काम कर रहा है वो। और इसका एक रीज़न ये भी है कि वहाँ के लोग समझते हैं कि मीडिया का क्या काम है, सरकार का क्या काम है। वो ये नहीं कि सरकार, वो ये नहीं समझते कि मीडिया को वही करना चाहिए जो उनके ओपिनियन में है। यहाँ पर भारत में क्या हो गया है, 2014 के बाद एक तरह से समझ लो कि इतिहास की दिलचस्पी आ गई है लोगों में। 2014 के बाद <laughs> लोगों को आज के टाइम पे ये फ़र्क नहीं पड़ता कि आज क्या हो रहा है। लोग चाहते हैं कि जब मैं भी वीडियो बनाता हूँ, कुछ लोग ऐसे हैं जो सवाल करेंगे कि तू 60 साल के क्यों नहीं बोलता, तू ये क्यों नहीं बोलता कांग्रेस के टाइम पे क्या हुआ था। भाई मतलब मैं 7वीं 8वीं क्लास में था जब कांग्रेस की सरकार थी, और एक्सपेक्ट करते हैं आज मुझसे कि आज की बात पर ना बोलूं कितना पोल्यूशन आ गया है यहाँ पे, ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी बनाया जा रहा है, लेकिन मैं 10 साल पुराने स्कैम्स के बारे में बात करूं। ऐसा नहीं है, वहाँ के लोग समझते हैं कि आज के मुद्दे क्या हैं, किस पे बात करनी चाहिए मीडिया को, और वही चीज़ मीडिया भी उठाता है यहाँ पे। तो कुछ हद तक तो लोगों को भी सुधरने की ज़रूरत है यहाँ पर, लोग भी जाने कि क्या काम मीडिया का है, क्या उन्हें करना चाहिए यहाँ पर।
तो उससे पहले तो जो आप देख रहे हैं कि जैसे नोटबंदी का ही 1-2 साल का वक्त गुजरा 8 नवंबर को, लेकिन ठीक ठीक लोगों को याद है कि कैसे बताया जा रहा था कि नोटबंदी में कोई जीपीएस लगा हुआ है नोट में, 2000 के नोट में, वो अगर कोई जमा करेगा तो इनकम टैक्स को उस जीपीएस से पता चल जाएगा।
हाँ। हम्म।
इस तरह की चीज़ें तो यहाँ अब आम होती जा रही हैं कि उसको आप जैसे प्रधानमंत्री ने ही बोला कि भगत सिंह जब जेल में थे तो कांग्रेस का कोई नेता नहीं मिलने गया, लेकिन आज तक उन्होंने उस पर अपनी सफाई नहीं दी और आज तक कोई बड़ा अखबार मतलब क्वेश्चन नहीं किया बड़ा से, और ख़ासकर हिंदी के अखबार जो हैं उसमें मैं देख रहा हूँ कि अकबर वाले ही प्रसंग में नहीं छापा गया।
हाँ, कोई हिम्मत ही नहीं रखता। मतलब प्रधानमंत्री इतनी बारी झूठ बोलते हैं, इतनी बारी झूठ बोलते हैं कि मैं गिन गिन के थक जाऊंगा।
6000 जैसे trump की गिनती हुई है वैसे कोई आप मीटर नहीं बना सकते कि कैसे अकेला नहीं बना सकते।
हाँ, मैं अकेला नहीं बना सकता ये काम, मैं पूरा दिन लग जाएगा ये काम करने में।
पर ये जो आपने एक तरह से एक आप रेगुलेटर हैं, मीडिया को वॉच भी करते हैं फैक्ट रखने के अलावा, आपको लग रहा है कि आप इम्पैक्ट कर पा रहे हैं दर्शकों के बीच में कि?
मुझे हाँ, कुछ हद तक मुझे लगता है डेफिनेटली इम्पैक्ट पहुंच रहा है कि लोगों में, लोग मुझे लिखते हैं कि अच्छा मैं पहले ये सोच रखा करता था, लेकिन तुम्हारे वीडियो देखने के बाद मेरी सोच बदल गई है, आपने हमारी आंखें खोली उसके लिए धन्यवाद। ऐसे बहुत से लोग मुझे लिखते हैं। तो डेफिनेटली इम्पैक्ट तो हो रहा है, धीरे हो रहा है, लेकिन आने वाले टाइम में मुझे लगता है इससे लोगों में बदलाव आएगा।
तो अब आपके आसपास सपोर्ट सिस्टम बना है, मतलब लोग इमोशनली सपोर्ट करते हैं, घर वाले, दोस्त यार की, या फिर अभी भी वो कान में भरते रहते हैं कि मत करो, इतनी बड़ी ताकत है, फर्जी केस में फंसा देंगे, डिफेमेशन केस में फंसा देंगे?
नहीं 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 नहीं, एक्चुअली सपोर्ट की बात की जाए तो सपोर्ट तो शुरू में ही बहुत मिला था मुझे, तभी मैंने आगे वीडियो बनाने चालू किए। इससे पता चलता है ऐसे बहुत से लोग हैं जो देख सकते हैं कि ये गलत होने लग रहा है, लेकिन वो आवाज़ नहीं उठा पाते हैं। तो मैं एक तरह से हम ज़रिया बन जाते हैं उनकी आवाज़ का, तो वो लोग बहुत सपोर्ट करते हैं मुझे। और एक्चुअली मैं क्राउड फंडिंग से अपनी डोनेशंस लेता हूँ, तो वहाँ पर भी बहुत 400-500 लोग जुड़े हुए हैं पेट्रियन पे। Patreon.com एक यूएस की क्राउड फंडिंग वेबसाइट है वहाँ पर। हाँ,
तो वो लोग ज़्यादातर भारतीय हैं या ये आपको पता नहीं है कौन है उसमें?
नहीं पता है, ये कुछ भारतीय हैं और कुछ NRIs भी हैं उनमें से।
अच्छा, तो वो लोग सपोर्ट करते हैं ये समझ के कि एक सही मीडिया होना चाहिए या सही अकाउंटेबिलिटी वाला बोलना चाहिए।
हाँ एग्जैक्टली।
तो ये भी हमारे लोकतंत्र की खूबी है कि लोग ही उसमें से कुछ लोग सपोर्ट करने आ जाते हैं कि हाँ ठीक है, इस रास्ते को सपोर्ट किया जा सकता है।
हाँ,
कई बार लोग सोचते हैं कि हम अकेले हैं और हमारे काम का कोई असर नहीं पड़ रहा है, लेकिन फिर भी Dhruv Rathee, मैं थोड़ा सा और जानना चाहता हूँ कि इस काम ने आपको बदल दिया, मतलब आप रात भर सो नहीं पाते होंगे, दिन भर सो नहीं पाते होंगे, ऐसा होता होगा, एंग्जाइटी होती होगी कि टीवी पे क्या चल रहा है।
इतना नहीं है, मैं क्योंकि बाहर रहता हूँ तो जब मैं चाहूँ इसे थोड़ा सेपरेट कर सकता हूँ, इससे थोड़ा डिस्कनेक्ट हो सकता हूँ।
हाँ,
<laughs>
आपके और वीडियो में देख रहा था कि आप ये भी बता रहे हैं कि कैसे बोला जाए, नौकरी अगर देने जाएं तो उसमें इंटरव्यू का बहुत रोल होता है, तो आई कांटेक्ट, एक वीडियो मैंने आपका देखा कि आई कांटेक्ट कैसा है, तो ये कोचिंग भी आप करते हैं साथ साथ।
मतलब मैं एक तरह से एजुकेट भी करना चाहता हूँ लोगों को कि ये एक तो वो हो गया कि बॉडी लैंग्वेज किस तरह से काम करती है, एक नॉर्मल इशू वो भी हो गया जो चीज़ें स्कूल में पढ़ाई नहीं जाती कि म्यूचुअल फंड्स कैसे होते हैं, स्टॉक मार्केट कैसे काम करता है, बिजनेस स्टार्ट करना है तो आपको क्या करना चाहिए उन चीज़ों में, और क्रिटिकल थिंकिंग क्या होती है, उसको कैसे आपको सोच रखनी चाहिए अपनी चीज़ों के बारे में। इन चीज़ों पे भी मैं वीडियोस बनाता हूँ।
मैं जानना चाहता हूँ कि आपने जब आप इस दिशा में आए तो क्या आपकी दिलचस्पी हुई कि टेक्नोलॉजी लोकतंत्र को कैसे बदल रहा है, दुनिया में किस तरह से डेमोक्रेसी को लेके बात हो रही है, उसे और ज़्यादा पढ़ने की?
डेफिनेटली, मतलब ये एक सोशल मीडिया बहुत ही अच्छा माध्यम है लोगों तक कुछ भी बात पहुंचाने का। तो मैंने इसे देखा कि इसको एक्चुअली में यूज़ किया जा सकता है लोगों को एजुकेट करने के लिए। जैसे आपने कहा कि क्या एक इंसान का महत्व है डेमोक्रेसी में, तो मुझे लगता है मैं इसको यूज़ करूंगा लोगों को बताने के लिए कि तुम्हें किस तरह से क्या देखना चाहिए वोट करने से पहले। जैसे कहाँ पर तुम जाके देख सकते हो कि किस MLA MP पे कितने क्रिमिनल केसेस लगे हुए हैं, क्या देख सकते हो उनके बारे में कि तुम वोट करने जाओ तो तुम्हें पता हो कि मैं इस इंसान को वोट कर रहा हूँ, इसी को ही करना चाहिए मुझे।
ये सब चीज़ें।
बहुत बहुत शुक्रिया ध्रुव। तो आपने Dhruv Rathee से मुलाकात की, यूट्यूब पे इनको देखा भी होगा। इनके लिए एक नए शब्द का इस्तेमाल होता है, जैसे हम लोगों को एंकर कहा जाता है, ध्रुव को Youtuber कहा जाता है। तो ये एक नया शब्द उन्होंने अपने लिए बनाया कि यूट्यूब पर अपना वो एक हस्तक्षेप कर रहे हैं मीडिया के स्पेस में। खुद मीडिया बन गए, जो काम मीडिया का होना चाहिए था, लेकिन मीडिया ने अपने साहसों को आउटसोर्स कर दिया है। ब्रेक के बाद हम चुनाव की बात करेंगे, लेकिन फिर से आपको याद दिला दें कि 5 राज्यों में चुनाव हो रहे हैं। आप जब भी हिंदी के अखबार पढ़ें, आप ये देखें कि उसमें सत्ता पक्ष का कितना स्पेस मिल रहा है, विपक्ष की बात कितनी छप रही है और कितनी प्रमुखता से छप रही है। तो इन ध्यान से सिर्फ स्पेस ही ना देखें, कंटेंट में भी जाकर देखें कि सत्ता पक्ष के नेताओं की सारी बातों को हूबहू छापा जा रहा है और विपक्ष के नेता का बयान क्या इस तरह से छापा जा रहा है कि राहुल गांधी ने किया हमला, लेकिन क्या हमला किया, क्या तर्क दिए, वो सारी चीज़ें हैं कि नहीं। ये बात आप टीवी में भी देखिए, ये बात आप अखबारों में भी देखिए। आप जब इस तरह से देखने लगेंगे तो बहुत कुछ मीडिया भी बदलेगा। बाकी ब्रेक के बाद। छत्तीसगढ़ में सोमवार को प्रथम चरण के मतदान होने हैं। वहां जनता कांग्रेस और मायावती का गठबंधन है। अजीत जोगी का कहना है कि अगर उनका गठबंधन जीता तो वही छत्तीसगढ़ के अगले मुख्यमंत्री होंगे। वे पहले भी मुख्यमंत्री रह चुके हैं, लेकिन क्या वे रमन सिंह को हरा पाएंगे? अनुराग द्वारी हमारे सहयोगी ने अजीत जोगी से बात की है।
छत्तीसगढ़ में पहले चरण के चुनाव के लिए तैयारियां पूरे ज़ोरों शोरों से हैं। इस वक्त हमारे साथ अजीत जोगी पूर्व मुख्यमंत्री जी हैं। सर, मैं किंग से बात कर रहा हूं या किंग मेकर से?
देखिए, इस बार ये पक्का है कि जो गठबंधन हमने बनाया है, मजबूत गठबंधन बसपा और कम्युनिस्ट पार्टी के साथ, उस गठबंधन की सरकार बनेगी। और गठबंधन ने तय कर लिया है कि सरकार का मुख्यमंत्री मैं ही रहूंगा।
सर, ऐसी खबरें भी थी कि आपने बात कही है कि आप मुख्यमंत्री रहेंगे और मायावती जी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए पूरा जोर लगाएंगे।
देखिए, हमने गठबंधन किया है, उसके पहले से मेरे दिलो दिमाग में ये बात थी कि अब के नॉन कांग्रेस नॉन बीजेपी का गठबंधन 2019 में लोकसभा में बहुमत में आएगा। और वैसे तो उस समय तय होगा किसको बनना चाहिए किसको नहीं बनना चाहिए, पर मेरा व्यक्तिगत मत यह है कि पहली दलित और महिला, और वो भी उत्तर प्रदेश जैसे बड़े सूबे से आने वाली, तो और उनको 4-4 बार मुख्यमंत्री का अनुभव है, इसलिए मेरे दृष्टिकोण से मायावती जी प्रधानमंत्री के लिए सर्वथा उपयुक्त हैं।
सर, बाइपोलर पॉलिटिक्स देखी है हमेशा से छत्तीसगढ़ ने, पर इस बार आपको लगता है कि आपका और मायावती जी का गठबंधन एक कड़ी चुनौती दे पाएगा दोनों प्रमुख दलों को, बीजेपी और कांग्रेस को?
लोग दोनों राष्ट्रीय पार्टियों से थक गए, फैसले यहाँ से नहीं होते, दिल्ली से होते हैं दोनों पार्टियों के। जैसे धान का समर्थन मूल्य, यहाँ का किसान कुछ चाहता है, रमन सिंह कुछ कहते हैं, कांग्रेस कुछ कहती है, पर अंततः दिल्ली जाते हैं वो और दिल्ली से ऑर्डर हो जाता है कि इतना दो, और वो मानना पड़ता है। इसी तरह जितने महत्वपूर्ण फैसले हैं दोनों पार्टियों के, यहाँ तक कि कैंडिडेट सिलेक्शन आखिरी मिनट तक होता रहा, क्योंकि दिल्ली तक जाती बात। हम लोग तो डेढ़ डेढ़ दो दो साल पहले डिक्लेयर कर चुके थे। तो क्षेत्रीय पार्टी का अपना महत्व है और जितना संसाधन छत्तीसगढ़ में है मेरे ख्याल से किसी अन्य प्रदेश में नहीं है। क्षेत्रीय पार्टी ही उन संसाधनों का उपयोग यहाँ के नागरिकों के हित में सबसे अच्छा कर सकती है।
सर, एक बात आती है कि लोग कहते हैं कि आपकी और रमन सिंह जी की दोस्ती इतनी गाढ़ी है कि जब तक आप हैं उनको कोई मुख्यमंत्री से हटा नहीं सकता।
हाँ, ये लोगों ने अफवाह फैलाने की बारंबार कोशिश की है, पर अगर मेरी और उनकी दोस्ती है या थी या रहेगी तो मैं ही अकेला ऐसा व्यक्ति हूँ जिसके ऊपर उन्होंने झूठा मर्डर का केस चलाया। दूसरे दिन अदालत ने मुझे झूठा होने के कारण वो मुकदमे से बरी कर दिया।
छत्तीसगढ़ से ही ये चुनावी भाषण है आपके लिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज जगदलपुर में एक सभा को संबोधित किया है और राहुल गांधी भी छत्तीसगढ़ में थे, उन्होंने कांकेर में एक सभा को संबोधित किया है। दोनों के भाषणों का कुछ अंश हम आपको दिखाना चाहते हैं, आप देखिए और तय कीजिए कि दोनों की दावेदारी में कितनी सत्यता है और कितनी विश्वसनीयता है।
करीब 12,000 करोड़ रुपया 7 नई रेलवे लाइनों को मंजूरी भी दे दी गई। 11,000 करोड़ रुपए से ज्यादा लागत की 15,000 किलोमीटर की रेल लाइन, इसके चौड़ीकरण का काम भी हमारी सरकार ने स्वीकृत कर दिया है। भाइयों बहनों, आज यहां का कोना कोना विकास का पर्याय बना हुआ है। दुर्ग कौंदल से लेकर भोपाल पट्टनम तक आपको विकास ही विकास नजर आने लगा। ये दोनों सरकार ने मिलकर के काम किया, इसके कारण हुआ। भाइयों बहनों, किसी ने सोचा था कि जगदलपुर के हवाई अड्डे से जहाज दिल्ली जाएंगे, उड़ेंगे, लोगों को आएंगे, ले जाएंगे? आज हवाई अड्डा बना के नहीं बना। भाइयों बहनों, कोई सोच सकता था कि यहां पर बस्तर की अपनी यूनिवर्सिटी हो, बस्तर का अपना मेडिकल कॉलेज हो, बस्तर की अपनी इंजीनियरिंग कॉलेज हो, राजधानी रायपुर में जो सुविधाएं हैं वैसी सुविधाएं सुकमा हो, दंतेवाड़ा हो, बीजापुर हो, उसमें उपलब्ध हो, ये क्या कभी पहले किसी ने सोचा तक था? भाइयों बहनों, ये हमने करके दिखाया है।
पहला काम, कांग्रेस पार्टी की सरकार आएगी, किसानों का कर्जा माफ हम। देखिए, आपको नरेंद्र मोदी जी ने रोजगार देने का वायदा किया था, झूठा वायदा था, खोखला वायदा था। जो भी चीफ मिनिस्टर बनेगा कांग्रेस पार्टी का छत्तीसगढ़ का, 24 घंटे में से 18 घंटे वो युवाओं को रोजगार देने का काम करेगा। Made in Chhattisgarh, made in Chhattisgarh हम सच्चा करके दिखा देंगे। आखिरी बात देखिए, यहाँ पे छत्तीसगढ़ के शहरों में छोटे दुकानदारों की मैंने बात की, स्मॉल एंड मीडियम बिजनेस वालों की बात की, युवाओं की बात की, मगर जो रेडी पटरी वाले हैं, जो ठेला चलाते हैं, उनसे मैं कहना चाहता हूं, देखिए दिल्ली में हमने आपके लिए कानून बनाया था, शहर में आपको जगह देने का, आपकी जगह को प्रोटेक्ट करने का कानून बनाया था। नरेंद्र मोदी जी ने उस कानून को रद्द किया। जैसे ही हमारी सरकार यहां आएगी, रेडी पटरी वालों को हम शहर में जगह देने का काम करेंगे। आखिरी बात, जो गरीब जनता है, देखिए अभी उसी के बारे में बोल रहा हूं। देखिए गरीब जनता, ये सिर्फ छत्तीसगढ़ की बात नहीं है, ये पूरे हिंदुस्तान की बात है। जहां भी गरीब के पास जमीन है, चाहे वो किसान हो, चाहे वो शहर हो, मजबूत लोग 15-20 उद्योगपति और चीफ मिनिस्टर, प्रधानमंत्री मिलकर उससे जमीन छीन लेते हैं। सही बात है? बिल लाए थे, किसानों की जमीन की रक्षा हमने की, उस बिल को प्रधानमंत्री ने रद्द किया, चीफ मिनिस्टर ने रद्द किया। जैसे हमारी सरकार यहां आएगी, उस बिल को हम लागू करेंगे। चार गुना ज्यादा किसानों को पैसा मिलेगा।